हेलो दोस्तों, नमस्कार। Ab Bolegi Katputhli Ek Potlee Ret Ki और वाईपीपी के मंच से आप तमाम श्रोताओं को नमस्कार, सलाम, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार, जिंदाबाद। साथियों, हमेशा की तरह हम आपके बीच में आते हैं। आज मैं आपको जो बात करना चाहता हूँ वो हमारी आज़ादी और कुछ चंद कविता, एक छोटी सी मुझे भी आज शायरी करने का मन कर रहा है, आपको कुछ शेर सुनाना चाहता हूँ। आप ध्यान से सुनिए, मुलाहिज़ा फरमाइए। ये सारा जिस्म दब कर बोझ से दोरा हुआ होगा, ये सारा जिस्म दब कर बोझ से दोरा हुआ होगा। मैं सजदे में नहीं था, आपको धोखा हुआ होगा। मैं सजदे में नहीं था, आपको धोखा हुआ होगा। ये सारा जिस्म। चलो अब यादगारों की पुरानी कोटरी खोले, चलो अब यादगारों की पुरानी कोटरी खोले। कम से कम एक चेहरा तो पहचाना हुआ होगा, कम से कम एक वो चेहरा पहचाना हुआ होगा। ये सारा जिस्म दब कर बोझ से दोरा हुआ होगा। यहाँ तो सिर्फ गूंगे और बहरे लोग रहते हैं, यहाँ तो सिर्फ गूंगे और बहरे लोग रहते हैं। खुदा जाने यहाँ पे किस तरह जलसा हुआ होगा। ये सारा जिस्म दब कर बोझ से दोरा हुआ होगा। मैं सजदे में नहीं था, आपको धोखा हुआ होगा। साथियों, ये चंद लाइनें मेरी ज़िंदगी में इनका बहुत बड़ा महत्व है। मुझे बहुत सारी चीज़ें इससे समझ में आती है। मैं आज़ादी के बाद जन्मा, मेरा जन्म आज़ादी के बाद हुआ। मेरे जन्म के साथ साथ मुझे एक महत्वपूर्ण ये ग्रंथ मिला, ये संविधान मुझे विरासत में मिला। मेरे दादाजी कहानी सुनाते थे कि ये संविधान बनाने में, ये संविधान को रचने में कितने लोगों ने कितने बार कई समय बैठकर हर तरीके की चीजें संविधान में लिखी गई, हर तबके का ध्यान रखा गया। तो दादाजी कहानी सुनाते थे कि हम छोटे थे तब नारे लगाते थे, अंग्रेजों भारत छोड़ो, अंग्रेजों भारत छोड़ो, अंग्रेजों भारत छोड़ो। तो आज तो अंग्रेज भारत में नहीं है, अंग्रेज भारत छोड़कर चले गए हैं, हम सब आजाद हो गए हैं। और ये आजादी क्यों मिली थी? हमारे सपने क्या थे? हमें भरपेट रोटी मिलेगी, पहनने को कपड़ा मिलेगा, रहने को घर मिलेगा, साफ पानी मिलेगा, स्वास्थ्य मिलेगी, शिक्षा मिलेगा, हमारा अपना कानून होगा, हमारा रोजगार होगा, हम सबको समानता का अधिकार मिलेगा। ये सब चीजें इस संविधान में जाति धर्म से ऊपर उठकर हम अपने देश का और हमारे संविधान की रक्षा करेंगे। लोकतांत्रिक व्यवस्था से हमारी लोगों के द्वारा लोगों का विकास और हमारा संविधान, हमारा देश चलेगा। इस संविधान में लिखा गया है और इस संविधान में ऐसी व्यवस्थाएं बनाई गई है। हमारे तीन स्तंभ सबसे महत्वपूर्ण है। सबसे पहला स्तंभ यह है कि हमें जनता को एक अधिकार मिला है, वोट देने का अधिकार। हम अपना मत देके एक हमारा नेता चुनते हैं, एक हमारी कार्यकारिणी चुनते हैं, जो कि हमारे देश के लिए अच्छे-अच्छे कानून बनाए और देश के नागरिकों की रक्षा करें। दूसरा जो महत्वपूर्ण स्तंभ है वो हमारे कर्मचारी, यानी हमारी जो, जो ब्यूरोक्रेसी है, जो हमारे कलेक्टर है, आईएएस है, जितने भी जो मंत्री है, जितने हमारे मंत्री जी तो दूसरे उसमें आते हैं, लेकिन जितने हमारे आईएएस और जितने अफसर लोग हैं, वो एक व्यवस्था है कि वो विभाग चलाएंगे। और विभागों में कई सारे ऐसे महत्वपूर्ण विभाग हैं, महत्वपूर्ण ऐसी संस्थाएं हैं जिसमें वो न्याय संगत तरीके से लोगों की रक्षा करेंगे और वो हमारे कार्यक्रमों को चलाएंगे। तीसरा स्तंभ है हमारा जो जुडिशरी, यानी हमारा कानून, हमारा संविधान को बचाने के लिए हमारी सबसे सर्वोपरि हमारे संविधान को रक्षा करने के लिए हमारा कोर्ट, ये हमारा तीसरा स्तंभ है।
आज मैं देख रहा हूं कि ये व्यवस्था बनाने के बाद हमें ये सारे हमारे सपने जो थे इस संविधान में लिखे गए थे। आप सोचिए, एक वोटर होने के नाते आज आप क्या हो गए हैं। आज वोटर के बारे में एक ऐसी छवि बन गई है कि वोटर बिका हुआ है, वोटर जातियों के जाल में फंसा हुआ है, वोटर तेरा मेरा ऊंच नीच के भेदभावों में आ जाता है। वोटर जो है अपना मत का इस्तेमाल ये संविधान की रक्षा के लिए, इस संविधान की रक्षा के लिए मत का इस्तेमाल करना और ठीक तरीके से न्याय संगत तरीके से इस मत का इस्तेमाल करना ताकि जिससे कि हमारे संविधान की रक्षा हो सके, ये जान से प्यारा है। ये हमारा संविधान हमारी जान से प्यारा है। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, सिर्फ हम वोटर नहीं हैं बल्कि हमें ये भी देखना पड़ेगा कि हमारी जो जिनको हमने चुन के भेजा है क्या वो सही तरीके से काम कर रहे हैं। अभी ये कहा जाता है कि भाई हम बहुमत से चुन के आए हैं, तो <coughs> सॉरी, तो बहुमत कितना प्रतिशत मिला, कितने प्रतिशत से जीते हैं, ये भी ध्यान रखने की बात है। तो हमें जिस तरीके से बांटा जा रहा है, हमें रक्षा करने के लिए, हमारे संविधान की रक्षा करने के लिए, हमारे देश के जितने भी जो हमारे संविधान सभा में जितने लोगों का सपने, जितने लोगों ने कुर्बानियां दी है, हमारा कल ही भगत सिंह का, हमारे भगत सिंह जी जिनका आप तेईस तारीख था कल, और उनका आ, उनका शहीद दिवस था, उन्होंने किस लिए किस लिए शहादत दी? इसलिए ना कि देश का नागरिक, देश की हमारी जनता जो है वो सुरक्षित रहे और उसके लिए न्याय हो। <coughs> बुराई क्या है? हमारे देश में सभी धर्मों के लोग हैं, सभी जातियों के लोग हैं, सबको मिलके चलना है। इसमें मैं ये मानता हूं कि आ, सरकार जो है वो अपना काम कर रही है, जुडिशरी अपना काम कर रही है, लेकिन जनता को भी अपना काम करना चाहिए। जनता को जिता के चुप नहीं बैठना चाहिए। जनता को सही क्या हो रहा है, गलत क्या हो रहा है, उसके पर आवाज उठाना चाहिए। आजकल जैसी स्थितियां हैं वैसे देख के थोड़ा डर लग रहा है, थोड़ा मन बेचैन है और थोड़ा मन में अशांति है। आप सोचिए, Ab Bolegi Katputhli Ek Potlee Ret Ki वाईपीपी के मन से ये कुछ सवाल आपके बीच में रखे हैं कि हमें आज़ादी इसलिए मिली कि भरपेट रोटी मिले, पहनने को कपड़ा मिले, रहने को घर मिले और हमारे जो जातिवाद से हमें मुक्ति मिले, छुआछूत से मुक्ति मिले, रोजगार मिले, स्वास्थ्य मिले, शिक्षा मिले। इसलिए हमें, हमने अपना ये संविधान रचा, इसलिए हमने आज़ादी ली। बस इस आज़ादी को जिंदा रखने के लिए सिर्फ संविधान मेरे ख्याल से संविधान लिखा तो गया है, लेकिन इसका इस्तेमाल होना बाकी है। अभी इस्तेमाल होना शुरू ही नहीं हुआ, इससे पहले इसको नष्ट करने की बातें शुरू होने लग गई है। मुझे लगता है आप सब लोग समझदार हैं। Ab Bolegi Katputhli Ek Potlee Ret Ki वाईपीपी के मन से आपने हमारा कार्यक्रम सुना, देखा। इसमें जो भी बातें हो रही है, जो भी मैंने अपने विचार रखे हैं, मैं तो मुर्दा कठपुतली हूँ, आप तो जिंदा लोग हैं, आप तो पढ़े लिखे लोग हैं, आप तो सब समझदार लोग हैं। ज़रूर ध्यान दीजिए। और Ab Bolegi Katputhli जब बोल रही है, आप भी बोलिए, अपनी आवाज़ उठाइए। Ek Potlee Ret Ki वाईपीपी के मन से आप सबको, तमाम लोगों को बहुत बहुत नमस्कार। जय संविधान, जिंदाबाद, जय भारत और नमस्कार।